आज हम संस्कृत का एक नया पाठ पढ़ने वाले हैं जिसका नाम है गृहम शून्यम सुता बिना। ये आपका छठवां पाठ है संस्कृत में और इसके पाठ का जो नाम है इसका मतलब आपको हिंदी में मैं बताती हूँ। गृहम का मतलब होता है घर और शून्यम का मतलब होता है खाली, सुताम का मतलब होता है पुत्री और बिना का मतलब होता है रहित। मतलब पुत्री के बिना घर जो होता है वो शून्य होता है। सामाजिक मान्यताओं के अनुसार अधिकतर यह देखा गया है कि लोग पुत्र और पुत्री में भेद करते हैं। यह कहानी भी कुछ ऐसी ही है। इस कहानी के माध्यम से लेखक ने यह बताना चाहा है कि हमारे भारतीय समाज में आज भी पुत्र और पुत्री में इतना भेद होता है कि लोग लड़कियों को मार देना चाहते हैं गर्भ में ही। तो आइए देखते हैं कहानी क्या है। शालिनी ग्रीष्म अवकाशे पितृगृहम आगच्छति। शालिनी नाम की एक लड़की है, ग्रीष्म अवकाशे गर्मी की छुट्टियों में, अवकाश मतलब छुट्टी, गर्मी की छुट्टियों में पितृगृहम आगच्छति, पिता के घर आगच्छति मतलब आती है। सर्वे प्रसन्न मनसा तस्याः स्वागतम कुर्वन्ति परम तस्याः भातृजाया उदासीना इव दृश्यते। क्या कह रहे हैं कि सर्वे सब लोग, प्रसन्न मनसा प्रसन्न मन से मतलब प्रसन्नचित मन से खुश होकर, तस्या मतलब उसका, स्वागतम स्वागत, कुर्वन्ति करते हैं, परम परंतु, तस्याह तस्याह उसकी, भातृजाया मतलब होता है भाभी, उदासीना इव दृश्यते उदासीन के समान दिखाई देती है, मतलब उदास सी दिखाई देती है। सभी लोग उसके अच्छे तरीके से स्वागत करते हैं लेकिन भाभी उसकी उदास दिखाई देती है। शालिनी शालिनी कहती है, भातृजाये भाभी, चिंतिता इव प्रतीयसे सर्वम कुशलम खलु। चिंतिता इव, इव मतलब समान, जैसे तुम चिंतित के समान, प्रतीयसे प्रतीत हो रही हो, सर्वम कुशलम खलु निश्चित रूप से, खलु मतलब निश्चित रूप से, निश्चितता को दिखाने के लिए ही और खलु शब्द का प्रयोग किया जाता है। ह पे छोटी की मात्रा लगती है ही, तो वो निश्चितता दिखाने के लिए होता है और खलु भी निश्चितता दिखाने के लिए संस्कृत में प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे वो पूछ रही है कि निश्चित रूप से सर्वम सब कुछ, कुशलम कुशल है, ठीक है।
तो माला कहती है, माला कौन है? भातृजाया है, मतलब भाभी है। किसकी? शालिनी की। क्या कहती है? आम शालिनी। आम मतलब हाँ, हाँ शालिनी, कुशलिनी अहम। अहम मतलब मैं, कुशलिनी मतलब ठीक हूँ, हाँ मैं ठीक हूँ। तदर्थम किम आनयानि, तदर्थम तुम्हारे लिए, किम मतलब क्या, आनयानि मतलब लाऊं, तुम्हारे लिए क्या लाऊं। शीतल पेयम चायम वा, ठंडा पेय पदार्थ या चाय। शालिनी कहती है अधुना तु किमपि न विच्छामि, अधुना तु आज तो, किम अपि कुछ भी, न वच्छामि नहीं इच्छा है, इच्छामि को वाच्छामि बोला गया है, विशेष रूप से कोई इच्छा नहीं है आज तो, मतलब वो कह रही है कि आज कुछ भी खाने का मन नहीं है। रात्रौ सर्वे सह भोजनमेव करिष्यामि, रात्रे रात्रि में, सर्वे सह सबके साथ, भोजनमेव भोजन ही, करिष्यामि करूंगी। ठीक है, फिर क्या होता है? भोजन काले अपि मालायाः मनोदशा स्वस्था न प्रतीयते स्म। भोजन काले अपि, भोजन काल के समय भी, मतलब जब भोजन करने का समय हो गया उस समय भी, मालायाः माला की, मनोदशा स्वस्था स्वस्थ मतलब अच्छी, न प्रतीयते नहीं प्रतीत हो रही थी। इसमें मतलब थी, था थी प्रयोग करते हैं, इसम के, इसम शब्द का प्रयोग करते हैं संस्कृत में भूतकाल के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे भी बता रहे हैं कि भोजन काल के समय भी उसकी मनोदशा ठीक नहीं थी। ठीक है, परम परंतु, सा वह, मुखेन मुख के द्वारा मतलब अपने मुंह से, किमपि कुछ भी, नो वक्तवती, क्या लिखा हुआ है? नो वक्तवती, यह है न उक्तवती। यहाँ पे गुण संधि का प्रयोग किया गया है, जहाँ पे अ या आ के बाद अगर गुण संधि में क्या होता है, ओ आता है अगर, तो ओ को उ हो जाता है, उ को ओ हो जाता है। सब बताया गया आपको पहले भी गुण संधि में कि यदि अ या आ के बाद उ आता है तो उ को ओ हो जाता है। यहाँ पे भी क्या किया गया है, ये शब्द था न धन उक्त धनवती। ठीक है, वती यहाँ पे प्रत्यय जैसे हिंदी में पढ़ते हैं, ठीक है, वैसे यहाँ पे वती एक प्रत्यय के रूप में यहाँ प्रयोग किया गया है। तो क्या बता रहे हैं कि वह अपने मुख से कुछ भी नहीं बोल रही है, लेकिन वो कैसी है, उदास है।
राकेश राकेश कौन है? माला का पति और शालिनी का भाई। राकेश भगनी शालिनी दिष्टया त्वम समागता। अब वो अपनी बहन से बात कर रहा है राकेश। क्या कह रहा है? भगिनी, बहन, शालिनी, बहन शालिनी, दिष्टया मतलब होता है भाग्य से। त्वम मतलब तुम, समागता मतलब आई हो, भाग्य से तुम आई हो। अब क्यों ऐसा कह रहा है वो? आगे देखते हैं। अद्य, आज, मम कार्यालये, मम मतलब मेरे, कार्यालय मतलब ऑफ़िस, ठीक है, मेरे कार्यालय में एका महत्वपूर्णा गोष्ठी सहसैव निश्चिता। मेरे कार्यालय में एका मतलब एक, महत्वपूर्णा मतलब महत्वपूर्ण, गोष्ठी का मतलब होता है सेमिनार, ठीक है, मीटिंग। सहसैव का मतलब क्या होता है? अचानक ही, सहसा धन एव, वृद्धि संधि। आप लोगों ने कक्षा आठ में हिंदी में संधि पढ़ी है, स्वर संधि, उसी का ये उदाहरण है। सहसा धन एव, अ या आ के बाद चाहे ए आए या अ आए, क्या हो जाता है? ऐ ही होता है, वृद्धि होती है। तो सहसैव निश्चिता, मेरे कार्यालय में एक महत्वपूर्ण गोष्ठी, सहसा मतलब अचानक ही, निश्चिता मतलब रख दी गई है, निश्चित कर दी गई है। और क्या बता रहा है? अद्यैव मालाया चिकित्सया सह मेलनस्य समय निर्धारितः, त्वं मालया सह चिकित्सकां प्रति। तो इस तरीके से उसने एक कारण बता दिया कि उसके कार्यालय में एक गोष्ठी है जिसकी वजह से वो अपनी पत्नी मतलब माला को हॉस्पिटल नहीं ले जा सकता है। तो क्या कहता है वो? अद्यैव, आज ही, मालायाह, माला का, चिकित्सया सह मतलब डॉक्टर के साथ, मेलनस्य मिलना था, आज ही समय निर्धारित, आज ही माला का डॉक्टर के साथ मिलने का समय निर्धारित था। त्वम, तुम, मालायाह सह, माला के साथ, चिकित्सकां प्रति गच्छ, डॉक्टर के पास जाओ। तस्याह, उसके, किसके? डॉक्टर के। परामर्शानुसारम, परामर्श के अनुसार, परामर्श मतलब क्या होता है? सलाह, ठीक है, सलाह के अनुसार यद विधेयम तद संपाद्य, यद विधेयम जो भी बताया जाए, तद उसको, संपाद्य पूरा करना, मतलब डॉक्टर जो कहेगा उसको तुम पूरा करना। शालिनी क्या कहती है? किम भवत, क्या हुआ? भातृजाया स्वास्थ्यम समीचीनम नास्ति, भातृजाया मतलब क्या? भाभी। भाभी का स्वास्थ्यम, स्वास्थ्य। समीचीन मतलब होता है ठीक। न अस्ति, नास्ति में दीर्घ संधि है, न धन अस्ति। अ के बाद अ आए या आए, जब दोनों जुड़ते हैं तो आ ही बनता है, ठीक है? तो यहाँ पे वही बताया गया है, क्या भाभी का स्वास्थ्य ठीक नहीं है? न अस्ति मतलब नहीं है। अहम तो हय प्रभृति पश्यामि, मैं तो कल ही ये देख रही थी। सा स्वस्था न प्रतिभाति इति प्रतीयते स्म। यह स्वस्था स्वस्थ प्रतिभाति प्रतीत नहीं हो रही थी। तब राकेश क्या कहता है? राकेश कहता है, राकेश चिंतायाः विषयः नास्ति, चिंता का विषय नहीं है। त्वं मालायाः सह गच्छ, त्वं तुम, मालायाः माला के साथ, सह मतलब होता है साथ, माला के साथ, गच्छ मतलब जाओ। कहाँ जाना है? हॉस्पिटल। मार्गे सा रास्ते में वह, सर्वम ज्ञाप, ज्ञाप मतलब क्या होता है? जानना। अब इसमें भविष्य काल बनाने के लिए लिख दिया गया है ज्ञापयिष्यति मतलब बताएगी, ज्ञान करा देगी, तो तुमको रास्ते में सब कुछ बता देगी। मार्गे रास्ते में, सा वह, सर्वम सब कुछ, ज्ञापिष्यति बता देगी। माला शालिनी च चिकित्सकां प्रति गच्छन्त्यो वार्तां कुरुतः। माला और शालिनी चिकित्सकां प्रति चिकित्सक के पास गच्छन्त्यो क्यों लिखा हुआ है, गच्छन्ति क्यों नहीं लिखा है? इसका रीजन ये है क्योंकि ये दो लोग हैं तो इसीलिए यहाँ पे गच्छन्त्यो लिखा हुआ है। तो डॉक्टर के पास जाकर वार्ताम कुरुतः बात करती हैं। क्या करती हैं बात? शालिनी। अब वो रास्ते में जा रही हैं और रास्ते में ही वो जाते समय क्या करती हैं? बात करती हैं आपस में। शालिनी पूछती है किम भवत, क्या हुआ? भातृजाये का समस्या अस्ति? भाभी का मतलब क्या, समस्या अस्ति, अस्ति मतलब है, समस्या मतलब प्रॉब्लम। क्या समस्या है, क्या परेशानी है? माला कहती है शालिनी अहम मैं मास त्रयस्य गर्भम स्वकुक्षौ धारयामि। मैं मास मतलब महीना, त्रयश मतलब तीन, तीन माह के गर्भ को मतलब बच्चे को, स्वकुक्षौ, स्व मतलब अपने, कुक्षौ मतलब पेट, धारयामि मतलब धारण करना, रखना। मैंने अपने पेट में तीन माह के बच्चे को रखा हुआ है, गर्भ मैंने धारण किया हुआ है। और क्या बता रही है वो? तव भ्रातु आग्रह अस्ति, तुम्हारे भ्रातु भाई का आग्रह हट है। क्या है? यत कि अहम मैं, लिंग परीक्षणम कारेयम, लिंग परीक्षण कराऊं। कुक्षौ पेट में, कन्या अस्ति कन्या है, चेत यदि, यदि पेट में कन्या है तो क्या करना है, गर्भ गर्भम पातेयम, तो गर्भ को गिरा दूं, बच्चे को मार डालूं। अहम अतीव उद्विग्ना अस्मि परम तव भ्राता वार्तामेव न शृणोति। अहम मैं, अतीव अत्यंत उद्विग्न हूँ, परंतु तुम्हारा भाई वार्तामेव न शृणोति, बात नहीं सुनता है। शालिनी कहती है भ्राता एव चिंतयितुमपि कथम प्रभवति। भ्राता एवं भाई इस प्रकार के, चिंतयितुमपि सोच भी, कथम मतलब कैसे, प्रभवती मतलब उत्पन्न हुई, भाई के अंदर ऐसी सोच उत्पन्न भी कैसे हुई, प्रभवती मतलब उत्पन्न होना। शिशु कन्यास्ति चेत वर्धा, पुत्री मतलब जो बच्चा है, शिशु कन्या अस्ति पुत्री है, चेत यदि, तो वर्धा का मतलब क्या, वध करने योग्य है। जघन्यम कृत्यम इदम, घोर पाप है यह, कृत्यम मतलब कर्म, घोर कर्म है, इदम मतलब यह, यह घोर कर्म है मतलब पाप से परिपूर्ण काम है। त्वम विरोधम न कृतवती, त्वम तुम, विरोधम विरोध करना, न मतलब नहीं, कृतवती मतलब किया गया, तुम्हारे द्वारा विरोध नहीं किया गया। सह तव शरीरे स्थितस्य शिशो वदार्थम चिंत्यति त्वम तिष्ठोमि तिष्ठसि। कह रही है कि सह वह, तव तुम्हारे, शरीरे शरीर में, स्थितस्य स्थित, शिशु बच्चे के, वधार्थम वध के लिए, चिंतयति सोचता है, त्वम तुम, तुष्णीम तुष्णीम मतलब चुप, तिष्ठसि मतलब बैठना, और तुम चुप बैठी हो। अधुनैव गृहम चल, नास्ति आवश्यकता लिंग परीक्षण से। अधुनैव अभी ही, गृहम घर, चल मतलब चलो, नास्ति नहीं है आवश्यकता लिंग परीक्षण की। भ्राता यदा गृहम आगमिष्यति अहम वार्तां करिष्ये। भ्राता यदा जब भाई, गृहम घर, आगमिष्यति आएगा, अहम मैं, वार्तां करिष्ये बात करूंगी। संध्या काले शाम के समय, भ्राता आगच्छति भाई आया, हस्तपादिकाम मतलब हाथ और पैर, प्रक्षाल्य मतलब धुला, वस्त्राणि च परिवर्त्य वस्त्रों को परिवर्त मतलब बदल कर, पूजा गृहम गत्वा पूजा गृहम पूजा घर में, गत्वा जाकर, दीपम प्रज्वालयति दीप जलाकर, प्रज्वलित करना मतलब जलाना, दीप को जलाकर, भवानी स्तुतिम चापी करोति भवानी की स्तुति भी करोति करता है।
तदंतरम चाय पानार्थम सर्वे अपि एकत्रिताः। उसके बाद चाय पानार्थम, चाय पीने के लिए सर्वे अपि सभी एकत्रिताः एकत्रित होते हैं। राकेशः माले त्वं चिकित्सकां प्रति गतवती आसी, किम अकथयत सा। माला तुम चिकित्सकां प्रति डॉक्टर के पास गतवती गई थी, आसी मतलब वही गई थी, सहायक क्रिया के रूप में प्रयोग किया गया है। आसी मतलब थी। किम क्या, अकथयत सा, सा मतलब वह। अब देखो यहाँ पे सा लिखा है, सह नहीं लिखा है। संस्कृत में वह के लिए दो शब्दों का प्रयोग होता है, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग के लिए। जो सह होता है वो पुल्लिंग होता है, पुल्लिंग के लिए प्रयोग करते हैं, और जो सा होता है वो स्त्रीलिंग के लिए होता है। तो यहाँ पे सा कहने, सा कहने से क्या हमें क्या पता चलता है कि जो डॉक्टर था वो क्या था, वो लेडी थी, लेडी डॉक्टर थी। तो वो पूछ रही है, पूछ रहा है माला से कि तुम डॉक्टर के पास गई थी, किम अकथयत सा, उसने क्या कहा। माला मौनम एवाश्रयति, माला मौनमेव मौन होकर ही, श्रयति सुनती है, मतलब बोलती कुछ नहीं है, चुपचाप सुनती है। तदैव तभी क्रीडंती खेलते हुए, त्रिवर्षीया पुत्री तीन वर्षीय पुत्री अंबिका पितु क्रोडे उपविशति। तभी क्या होता है, तीन वर्ष की अंबिका नाम की जो पुत्री है उसकी, राकेश की, वो पिता के गोद में खेलते हुए उपविशति बैठ जाती है। तस्मात् चाकलेहम च याचते, तस्मात् फिर क्या करती है उस समय, वो क्या करती है उससे चाकलेहम मतलब चॉकलेट, और, और उससे चॉकलेट याचते मतलब मांगने लगती है। राकेश अंबिकायाम लालयति, राकेश अंबिका को लालयति मतलब प्यार करना, दुलार करना, अपने बच्चे को प्यार करता है। चाकलेहम प्रदाय, चॉकलेट प्रदाय मतलब देकर, ताम उसको, क्रोडात अवतारयति गोद से उतारता है। पुनः मालाम प्रति, पुनः माला की तरफ, प्रश्नवाचिकाम दृष्टिम क्षिपति, प्रश्नवाचक दृष्टि को डालता है। मतलब अभी तक उसने अपना उत्तर नहीं पाया ना शालिनी से कि डॉक्टर ने क्या कहा था। शालिनी एतत् सर्वं दृष्ट्वा उत्तरं ददाति। शालिनी एतत् सर्वं यह सब कुछ दृष्ट्वा देखकर उत्तरं ददाति उत्तर देती है। शालिनी भ्रातः त्वं किम ज्ञातुम् इच्छसि, भाई तुम क्या ज्ञात करना चाहते हो। तस्या कुक्षी पुत्रः अस्ति पुत्री वा, कि उसके कुक्षी पेट में पुत्र है या पुत्री। किमर्थम किस लिए, षण्मासंतरम सर्वम स्पष्टम भविष्यति, छह माह के अंतर पे मतलब बाद, सर्वम सब कुछ स्पष्ट भविष्यति, सब कुछ साफ हो जाएगा, स्पष्ट हो जाएगा। समयात् पूर्वम समय से पहले, किमर्थम किस लिए, अयम आयासः, आयास मतलब परिश्रम, ठीक है, समय से पहले यह प्रयास क्यों, यह परिश्रम क्यों? तो राकेश क्या कहता है, शालिनी मतलब भगिनी, अपने बहन के बोलिए बोल रहा है राकेश, भगिनी त्वं तु जानासि एव आकाश अस्माकं गृहे अंबिका पुत्री रूपेण अस्ति एव। देखो ये लिखा हुआ है अस्तेव, ये भी क्या है, यहाँ पर यण संधि का प्रयोग किया गया है। तो भगिनी मतलब बहन, त्वं तु तुम तो जानसी जानती ही हो कि अस्माकम हमारे गृहे घर में अंबिका पुत्री रूप में है ही, ठीक है, पुत्री रूपेण पुत्री रूप में अस्तेव है ही। अधुना अब एकस्य पुत्रस्य आवश्यकता अस्ति, एक पुत्रस्य पुत्र की आवश्यकता अस्ति, आवश्यकता है। तरही फिर, अब रुक गया यहाँ पे, नहीं बोल पाया। क्यों नहीं बोल पाया? क्योंकि बीच में शालिनी उसकी बात काटती है और क्या बोलती है शालिनी, तरही कुक्षी पुत्री अस्ति चेत हंतव्या। तरही फिर कुक्षी पेट में पुत्री अस्ति पुत्री है, यदि हंतव्या तो मार देना चाहिए, ठीक है। वो तीव्र स्वरेण गुस्सा होके तेज आवाज में बोलती है, तीव्र स्वरेण मतलब तेज स्वर में बोलना। हत्यायाः पापम कर्तुम प्रवृत्तो असि त्वम, हत्या पाप कर्म में पवित्र हो तुम, पवित्र होना मतलब क्या, लग गए हो तुम। राकेश कहता है ना ना हत्या तो ना, नहीं हत्या तो नहीं करना चाहता हूं। तब शालिनी कहती है तरही किमस्ति निघृणम कृत्यम इदम, इदम मतलब यह, कृत्यम मतलब कार्य, निघृणम मतलब घृणा से परिपूर्ण बुरा काम, तरही फिर किमस्ति क्या है, तब यह घृणा से परिपूर्ण कार्य क्या है। सर्वथा विस्मृतवान अस्माकं जनकः कदापि पुत्र पुत्र्यो विभेदम न कृतवान। सर्वथा एकदम भूल गए हो, विस्मृतवान मतलब क्या, भूल जाना, विस्मृतवान भूल जाना, अस्माकं जनकः हमारे पिता, कदापि कभी भी पुत्री और पुत्र में विभेदम न कृतवान भेदभाव नहीं करते थे। सह वह सर्वदैव सदा ही मनुस्मृतेः पंक्तिमिमाम उद्धरति स्म, मनुस्मृति की इमाम पंक्ति इस पंक्ति को उद्धरित स्म कहते थे, बताते थे कि आत्मा वैव जायते पुत्र, आत्मा ही पुत्र के रूप में जायते जन्म लेती है, पुत्रेण दुहिता समा, और पुत्री, दुहिता मतलब पुत्री, पुत्रेण समा, समा मतलब बराबर, पुत्रेण मतलब पुत्र के समान होती है, पुत्री पुत्र के समान होती है। मतलब जो आत्मा जन्म लेती है वो पुत्र और पुत्री दोनों एक जैसे ही होते हैं, इसमें वो बताते हैं। त्वम अपि सायं, तुम भी शाम को, प्रातः सुबह को, देवम स्तुतिम करोषि, देवी की स्तुति करते हो। किमर्थम सृष्टेः उत्पादिन्याः शक्त्या तिरस्कारं करोसि? किमर्थम किस लिए सृष्टि की मतलब संसार की, इस जगत की, उत्पादिन्याः मतलब क्या, उत्पन्न करने की शक्ति, शक्त्या मतलब शक्ति का तिरस्कार करोसि, तिरस्कार करते हो, अपमान करते हो। मतलब जो माँ होती है उससे ही जन्म होता है, एक नया रूप मिलता है। तो किस लिए तुम एक स्त्री का, एक पुत्री का और जन्म देने वाली उस देवी की जिसकी स्तुति तुम करते हो रोज, उसका अपमान तुम कैसे कर सकते हो? तो मनसी इयति कुत्सिता वृत्ति आगता, तुम्हारे मन में इतनी कुत्सित मतलब क्या, बुरा, वृत्ति मतलब आदत या सोच, आगता मतलब आ गई है, तुम्हारे मन में इतनी बुरी सोच आ गई है। चिंतित तो हम कुंठिता अस्मि, चिंतित वैव तुम्हारे इस सोच से, तुम्हारे इस सोच से अहम मैं कुंठिता अस्मि, कुंठित हो गई हूँ, दुखी हो गई हूँ, व्याकुल हो गई हूँ। तो शिक्षा वृथा, तुम्हारी शिक्षा वृथा मतलब व्यर्थ है, तव मतलब तुम्हारी, ऐसा वो राकेश को बोलती है शालिनी। फिर क्या होता है, राकेश क्या कहता है, राकेश भगनी विरम विरम, बहन रुको रुको, अहम स्व अपराधम स्वकिरोमि, मैं अपना अपराध स्वीकरोमि, स्वीकार करता हूँ, और लज्जती स्मश्चास्मि, क्या बता रहा है कि लज्जित सश्चास्मि मतलब और लज्जित हूँ। अद्य प्रभृति कदापि गर्हितमिदं कार्यं स्वप्ने अपि न चिंतिष्यामि, अद्यपि आज के बाद, कदापि कभी भी, गर्हित क्यों बोला गया है, मतलब घृणा से परिपूर्ण बुरे काम को, स्वप्ने अपि सपने में भी, न चिंतिष्यामि नहीं सोचूंगा। यथैव अंबिका मम हृदय से संपूर्ण स्नेह से अधिकारिणी अस्ति, यथैव यथाधन एव, यहाँ पर भी वृद्धि संधि है। जिस प्रकार अंबिका मम मेरे हृदय की संपूर्ण स्नेह से, संपूर्ण स्नेह मतलब प्रेम की अधिकारिणी, अस्ति मतलब है, अधिकारिणी है मतलब उसको अधिकार है मेरे संपूर्ण स्नेह का, तथैव उसी प्रकार आगंता शिशु आने वाला बच्चा, अपि भी स्नेह अधिकारी भविष्यति, पुत्र भवतु पुत्री वा, इसी तरह आने वाला बच्चा भी स्नेह का अधिकारी भविष्यति होगा, पुत्र भवतु पुत्री वा, पुत्र हो या पुत्री। अहम स्वगर्हित चिंतनम प्रति पश्चाताप मग्नम अस्मि, अहम कथम विस्मृतवान, अहम मतलब मैं, स्वगर्हित चिंतनम, अपने गर्हित मतलब बुरे विचार, चिंतन मतलब सोच, बुरे सोच के प्रति पश्चाताप मग्नम, पश्चाताप में डूबा हूँ, ग्लानि से भरा हुआ हूँ, गिल्ट फील कर रहा हूँ, गलत किया मैंने, ठीक है। और क्या कहता है, अहम मैं, कथम कैसे, विस्मृतवान भूल गया, क्या भूल गया, यत्र नार्यस्य पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, जहाँ, यत्र मतलब जहाँ, नार्यस्तु नारी की, पूज्यन्ते पूजा होती है, तत्र वहाँ, रमन्ते देवता, वहाँ पे देवता रमनते रहते हैं, कैसे, प्रसन्नता पूर्वक। यत्र है जहाँ पे भी, ताह वह, न पूज्यन्ते नहीं पूजी जाती हैं, सर्वास्त त्राफला क्रिया, तो सभी क्रियाएं विफल हो जाती हैं, असफलता मिलती है वहां पे। अथवा पितृ दस गुणा माते थी, कैसे भूल गया मैं, अथवा मतलब या फिर ये कह लें कि पिता की दस गुना माता होती है। त्वया सन्मार्ग प्रदर्शित भगनी, त्वया तुम्हारे द्वारा सन्मार्ग प्रदर्शित किया गया, सन्मार्ग अच्छा मार्ग प्रदर्शित किया गया, दिखाया गया है, भगनी बहन, तुम्हारे द्वारा अच्छा मार्ग दिखाया गया है बहन। कनिष्ठा अपि, कनिष्ठा मतलब छोटा, देखो इस उंगली को कनिष्ठा उंगली बोलते हैं, कानी उंगली है, इसको बोलते हैं कनिष्ठा, ये है अनामिका, ये है मध्यमा, ठीक है। तो इस तरीके से उंगलियों के नाम रखे गए हैं। तो ये उंगली जो है इसको क्या बोलते हैं, कनिष्ठा। तो कनिष्ठ का मतलब ये सबसे छोटी है, तो अभी याद रखिएगा कनिष्ठा मतलब छोटा। तो कनिष्ठा अपि छोटी होने पर भी, त्वम तुम, मम गुरु रसी मेरी गुरु ही हो। शालिनी कहती है अलम पश्चातापेन, बहुत पश्चाताप हो गया। तव मनसा अंधकार अपगतः प्रसन्नता विषयो अयम, तुम्हारे, तव मतलब तुम्हारे, मनस मन से, अंधकार अपगतः चला गया, प्रसन्नताया विषयो अयम, प्रसन्नता का विषय है, अयम मतलब यह। भातृजाये आगच्छ, भातृजाये भाभी आओ, आगच्छ मतलब आओ, सर्वाम चिंताम त्यज, सभी चिंता को, चिंता मतलब चिंता मतलब सोच, परेशानी को भूल कर, त्यज मतलब त्याग करके, आगंतु आने वाले, शिशोह शिशु मतलब बच्चे, बच्चे का, स्वागताय च सन्नद्धा भव, स्वागत के लिए सन्नद्ध हो जाओ, भव मतलब हो जाना, सन्नद्ध मतलब लग जाना। तो सारी सभी चिंताओं को भूल कर आने वाले बच्चे के स्वागत में लग जाओ। भ्राता तुम अपनी प्रतिज्ञा कुरु, भाई तुम भी प्रतिज्ञा करो, क्या करो, कन्यायाः रक्षणे, कि कन्या की रक्षा करोगे, और तस्याः पाठने दत्त चित्त स्थास्यसि, और तस्याः उसके पाठने, पठन कार्य में, पढ़ने के काम में, दत्त चित्त, दत्त मतलब देना, चित्त मतलब हृदय, पूरा मन लगाकर, पूरा हृदय लगाकर स्थास्यसि खड़े रहोगे, ठीक है, स्थित रहोगे। पुत्रीम रक्ष पुत्रीम पाठय, पुत्री की रक्षा करो और पुत्री को पढ़ाओ। इति सर्वकारस्य, ऐसा सरकार की घोषणेयम घोषणा है। तदैव सार्थिका भविष्यति, यह सरकार की घोषणा तदैव तदाधन एव तभी ही सार्थिका सही होगी, सार्थक होगी, भविष्यति मतलब होगी। यदा जब वयम हम सर्वे सब लोग मिलित्वा मिलकर चिंतनम इदम यथार्थ रूपम करिष्यामः। इदम चिंतनम, इस चिंतन को मतलब इस सोच को यथार्थ रूप में, वास्तविक रूप में, प्रैक्टिकल रूप में करिष्यामः करेंगे। केवल सोचने से नहीं होगा, जब हम अपने जीवन में भी इसको लागू कर लेंगे तब सरकार की ये घोषणा सही होगी कि पुत्री की रक्षा करो और पुत्री को पढ़ाओ, केवल लिखने से नहीं होगा, हमको अपने जीवन में इसको लाना पड़ेगा, करना पड़ेगा। क्या कहती है? या गार्गी श्रुति चिंतने नृपनयने पंचालिका विक्रमे। जिस प्रकार गार्गी श्रुति के चिंतन में, गार्गी एक विदुषी महिला थी, ठीक है, जैसे ऋषि मुनि हुआ करते थे वैसे ही गार्गी थी विदुषी। पुरुष के लिए विद्वान बोलते हैं और स्त्री के लिए विदुषी बोलते हैं। तो एक विदुषी महिला गार्गी थी, वो क्या करती थी, पहले जो ज्ञान की प्राप्ति का माध्यम था वो श्रुति चिंतन था, मतलब वेदों को सुनना, चिंतन करना, बताना, उसको अपने मा-, अपने माइंड में ही, अपने दिमाग में ही एकत्रित करके रखना, यही ज्ञान के प्रसार का यही माध्यम था। तो जिस प्रकार से श्रुति चिंतन में गार्गी थी और विक्रम के नृप मतलब राजा, नए मतलब न्याय, विक्रमे मतलब विक्रम के न्याय में जिस तरीके से पंचालिका गुड़िया रोल निभाती थी, ठीक है, लक्ष्मी शत्रु विदारणे, रानी लक्ष्मीबाई शत्रु विदारणे, शत्रु को मारने में नाम लिया जाता था जैसे, गगन विज्ञान अंगे, आकाश के विज्ञान अंग के रूप में कल्पना चावला का नाम लिया जाता है जैसे, केवल कल्पना लिखा है यहाँ पे। इंद्रोद्योग पथे च, इंद्रो इंदिरा गांधी, उद्योग पथे अत्यंत कर्तव्य से परिपूर्ण, उद्योग मतलब होता है कार्य, परिश्रम, अपने परिश्रम पथ में जैसे इंदिरा गांधी लगी हुई थी। च और खेल जगती, खेल जगत में ख्यात भितः प्रसिद्ध है जैसे साइना, साइना नेहवाल, ठीक है। सेयम स्त्री सकलासु दिक्षु सबला सर्वैः सदो उत्साहताम, क्या बता रहे हैं, सा इयम, इयम मतलब यह सभी स्त्री सकलासु, सभी कलाओं में दिक्षु दक्ष हैं। सबला सर्वैः, सभी जगह सबल हैं। इसलिए क्या करना चाहिए? सबला मतलब क्या? मजबूत हैं। सभी जगह मजबूती से सभी दिक्षु दिशाओं में ये अपनी कलाओं में क्या है? कुशल हैं। इसलिए क्या करना चाहिए? सर्वैः, सभी लोगों को सदो सदा उत्साहताम। ये देखो यहाँ पे बच्चों गुण संधि है, सदा धन ऊ रहा होगा तो ऊ को ओ हो गया है। सदैव इनका उत्साह वर्धन करना चाहिए। ठीक है, तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। अब किसी दूसरे क्लास में कोई दूसरा पाठ पढ़ेंगे हम। धन्यवाद।